नमस्कार दोस्तों, जीवन बहुत बहुमूल्य है। कितने कितने कई कई जन्मों के बाद मानव जीवन मिलता है। हमें भगवान ने, ईश्वर ने ये जन्म दिया है, मानव बनाया है। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमारी उलझनें भी बढ़ती जाती हैं, समस्याएं भी बढ़ती जाती हैं, इच्छाएं भी बढ़ती जाती हैं। पूर्ण रूप से जीवन जीना ही जीवन जीना है। पूर्ण जीवन है क्या, ये तो बहुत विस्तृत सब्जेक्ट है, पर हम पूर्णता को प्राप्त करें, जीवन में सक्सेस होएं, जीवन में कामयाब होएं। आप पहली आप ऐसी धारणा रखें। बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं कि बहुत धन कमाएंगे तो ये भी शायद पाप होगा, बहुत काम करेंगे ये भी शायद पाप होगा, पूर्ण सुख भोगेंगे ये भक्ति के विपरीत होगा। ये सभी चीज़ें हमारे मन पे बहुत असर करती हैं। जैसे जैसे हम सोचते हैं कि ऐसा करना गलत है, ऐसा करना गलत है, ऐसा करना गलत है, तो हमारे सबकॉन्शियस माइंड माइंड में, हमारे कलेक्टिव माइंड में वो चीज़ें बस जाती हैं और फिर कभी नहीं निकल पाती। जैसे एक छोटे बच्चे को आप कहना शुरू कर दो तू मूर्ख है, कुछ नहीं कर पाएगा, टीचर भी स्कूल में कहना शुरू कर दें तू कुछ नहीं कर पाएगा, तो वो बच्चा आगे जाके कुछ कर नहीं पाता। हम थक जाते हैं उसकी जन्म पत्रिका दिखाते दिखाते, उसके ग्रह दिखाते दिखाते। कभी कहते हैं नज़र का दोष होगा, कोई और दोष होगा, पर जो मन में एक गहरी छाप पड़ गई वो जाती नहीं है। इसलिए बहुत पॉजिटिव रहना चाहिए, बहुत पॉजिटिव सोचना चाहिए। और सबसे ज़रूरी है इसके लिए कि अगर हम बचपन से ही शिव शक्ति की साधना शुरू करते हैं तो ऐसी स्थिति में हम धीरे धीरे पूर्णता को प्राप्त होते हैं। भगवान शिव की साधना, माँ भगवती की साधना, आप सिंपल रूप में ओम नमः शिवाय और ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचय का जाप करें और घर में स्फटिक के शिवलिंग की स्थापना करें। जो क्रिस्टल का शिवलिंग है, स्फटिक का शिवलिंग है, हमारे गृहस्थी लोगों के लिए इससे बहुमूल्य कोई वस्तु नहीं है। इसमें माँ साक्षात विराजमान है, भगवान शंकर साक्षात विराजमान है और आप किसी भी शिवलिंग के ऊपर कुमकुम से पूजा नहीं कर सकते, सिंदूर से पूजा नहीं कर सकते, पूरा श्रृंगार नहीं कर सकते, पर स्फटिक के शिवलिंग में माँ भगवती, भगवान शंकर दोनों विराजमान रहते हैं और उनकी पूजा से दोनों ही प्रसन्न होते हैं। और हमारा जो शरीर भगवान ने बनाया है उसमें ही दोनों का निवास है। कहीं किसी पुरुष में औरतों के गुण आ जाते हैं तो उसको स्त्रैण पुरुष कहते हैं, कहीं औरत में ऐसे मेल के गुण आ जाते हैं तो पुरुषेन औरत उसको कह देते हैं। आपने देखा होगा कितनी कितनी औरतें कितनी बहादुर हैं, उनमें औरत के गुण ज़्यादा हैं। कभी-कभी औरतों जैसे इंटरेस्ट आदमी में है, उनके गुण ज़्यादा हैं, पर दोनों का समन्वय चाहिए, दोनों का बैलेंस चाहिए। तो आप प्रतिदिन भगवान शंकर की स्फटिक के शिवलिंग की पूजा करें, घी के, घी का दीपक जलाएं, तेल का दीपक जलाएं, घी का दीपक लेफ्ट साइड में रखें, तेल का राइट साइड में रखें और आपको जो दोनों मंत्र दिए हैं दोनों मंत्रों का जाप करें। पाँच दस मिनट के लिए शंकर भगवान जी का और पंद्रह मिनट के लिए, बीस मिनट के लिए Navarna Mantra maa durga जी का। और उसके बाद जहाँ पे ध्यान करके जो आपका गोल है, आपका संकल्प है, उसको सोचें। माँ करे, भगवान करे, आपके संकल्प पूरे हों, आपकी इच्छा पूरी हो, आगे बढ़ें, पूर्णता को प्राप्त करें।